Hello everyone and welcome to Ramruj Sharma YouTube channel. तो यार आज की वीडियो में थंबनेल में और टाइटल में आप लोगों ने देख लिया होगा कि किस टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं। दैट इज कि आपका ये डन है, निश्चित है कि अटेम्प्ट जो होगा आपका जेईई मेंस का फर्स्ट वो मई के मंथ में ही होने वाला है। इसके पीछे का कुछ डेटा हम लोग आप लोगों के लिए लेकर आए हैं। जैसे कि हम बात करते हैं जेईई एडवांस के बारे में। आप लोगों को पता है कि एडवांस यानी कि आईआईटी की तरफ से डिक्लेयर कर दिया गया है कि आप लोगों का 8 जून से रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएगा, साथ ही साथ आपका 3 जुलाई को पेपर होगा, यानी कि रजिस्ट्रेशन की ऑफिशियल डेट और एग्जामिनेशन की डेट जो कि डिक्लेयर कर दी गई है और इसी टाइम पर ये चीज़ें होने वाली हैं। तो इन दोनों दिनों के बीच जो गैप है वो 26 डेज का है, 26 दिनों का गैप है गाइस। हालांकि जो नंबर ऑफ कैंडिडेट्स अपीयर होते हैं जेईई एडवांस में वो on an average every year होते हैं हमारे 2.5 लाख के करीब। 2.5 लाख बच्चे जेईई एडवांस का पेपर जो है अटेम्प्ट करते हैं हर साल। तो ये जो डेटा है ऑलरेडी, अ, एनटीए के तरफ से, एनटीए की साइड से कलेक्ट हो जाएगा सारा, डेफिनेट सी बात है, है ना। अगर एडवांस का पेपर जो, जो बच्चे अपीयर करने वाले हैं जेईई में जो फिल्टर आउट हो जाएंगे, जो टॉप 2.5 लाख होंगे वही तो एडवांस का पेपर देंगे, और कोई थोड़ा ना देगा। तो जो आईआईटी को फिल्टर्ड आउट बच्चे चाहिए होंगे 2.5 लाख, उसके लिए उन्हें ज्यादा समय थोड़ा ना लगेगा, हार्डली एक दिन की आवश्यकता होगी, ठीक है ना। तो उनको हार्डली मतलब एक दिन की आवश्यकता होगी डेटा कलेक्ट करने के लिए उन बच्चों का जो कि एडवांस के लिए अपीयर करने वाले हैं। समझ रहे हो मेरी बात आप लोग, ठीक है। तो और दूसरी बात यह भी है जो जेईई एडवांस के फेवर में जा रही है कि उस समय पर कोई भी एग्जामिनेशन नहीं है और वो एक ही पेपर होगा, एक ही दिन में आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो ये तो रहा जेईई एडवांस का सिनेरियो कि भैया 8 जून से रजिस्ट्रेशन स्टार्ट है, 3 जुलाई को पेपर है, 26 दिनों का गैप है और 2.5 लाख बच्चे ऑन एन एवरेज अपीयर करेंगे और एक दिन हार्डली लगेगा जेईई एडवांस को यानी कि आईआईटी को एनटीए से डेटा कलेक्ट करने के लिए उन बच्चों का जो कि एडवांस के लिए एलिजिबल हैं और अपीयर होंगे उस एग्जामिनेशन में। वहीं अगर हम बात करते हैं जेईई मेंस की, तो अभी तक कोई भी ऑफिशियल सर्कुलर नहीं आया और आज 28 फरवरी ऑलरेडी हो चुकी है। मान लीजिए 1 मार्च को ही आपका ऑफिशियल रजिस्ट्रेशन पोर्टल ओपन हो जाता है एनटीए की तरफ से और नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाता है कि भैया आप लोग रजिस्टर करिए और आपका जेईई मेंस का फर्स्ट अटेम्प्ट होने वाला है। देखिए अब यहां पर थोड़ा हम स्टैटिस्टिकल बातें करते हैं। तो जेईई मेंस में आपके ऑन एन एवरेज 10 लाख बच्चे अपीयर करते हैं, 10 लाख, और जेईई एडवांस में कितने करते हैं, 2.5 लाख। तो 2.5 लाख का 4 गुना हो गया 10 लाख, ऑब्वियस सी बात है। तो यार 26 दिन इधर गैप आ रहा है तो उधर कम से कम 4 गुना डेज का गैप आना चाहिए। बट चलो हम 4 गुना नहीं करते, हम डबल कर देते हैं। 26 का डबल हो गया 52।
52 52 डेज हो गया। तो मान लीजिए ये पूरा प्रोसेस, रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस, वेरिफिकेशन का प्रोसेस, एडमिट कार्ड का प्रोसेस, सेंटर एलोकेशन का प्रोसेस, ये इन टोटल हमारा 52, 52 डेज ले लेता है। ठीक है, एडवांस का मैं पूरा सिनेरियो बता चुका हूं आप लोगों को। मान लीजिए प्रोसेस आपका 52 डेज ले लेता है और 1 मार्च से अगर आप 52 डेज कैलकुलेट करोगे तो भैया 22-23 अप्रैल तो आपकी ऑलरेडी आ गई, आ गई नहीं आ गई। अब 26 अप्रैल से तो आपके बोर्ड एग्जामिनेशन है, तो ऐसे थोड़ा ना होगा कि 22, 23, 24 को पेपर करवा दिया। और जेईई मेंस का एग्जामिनेशन तो भैया लगातार कंडक्ट होता है, ऐसा थोड़ा ना कि वो वन डे वन सेट का ही पेपर है, काम खत्म। वहां पर तो आप लोगों के लिए सेट चलते हैं, अ, सेशन चलते हैं इवनिंग और मॉर्निंग के, और आपके पेपर होते हैं लगातार 3-4 दिनों तक, होते नहीं होते। तो मेंस में जो है टाइम ज़्यादा लगता है। तो ऑब्वियस सी बात है अगर 22-23 अप्रैल आ जाती है 1 मार्च से कैलकुलेट करते हुए भी, तो 26 से तो ट्वेल्थ वालों के बोर्ड होंगे। तो कोई पॉसिबिलिटी बनती है अप्रैल के मंथ में जेईई मेंस का फ़र्स्ट attempt होने की? मेरी तरफ से तो नहीं, आप लोग बताइएगा ज़रूर, ठीक है। तो ऑब्वियस सी बात है, तो जो स्पेस कुछ बचेगा ही नहीं, यानी कि बोर्ड एग्जामिनेशन स्टार्ट हो जाएगा तो कुछ दिन ही नहीं बचेगा एनटीए के पास एग्जाम कंडक्ट करवाने का। क्लियर है। और कुछ स्टेट बोर्ड ने हालांकि डेट शीट डिक्लेयर कर दी है और कुछ बोर्ड्स ने अभी तक नहीं करी है। तो ऑब्वियस सी बात है यार, एनटीए को बोर्ड एग्जामिनेशन को भी देखते हुए ही अपनी डेट फाइनलाइज करनी पड़ेगी जेईई मेंस की। वो ऐसे हवाबाजी में कुछ भी नहीं कर सकते हैं, क्योंकि जेईई मेंस का जो पेपर है वो हर एक स्टेट बोर्ड का बच्चा, हर एक, अ, नेशनल बोर्ड का बच्चा दे रहा है। समझ आ रहा है आप लोगों को? तो यहां पर मान लेते हैं कम से कम 2 अटेम्प्ट भी होंगे, तब भी पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है कि आपका जेईई का फ़र्स्ट attempt मई के मंथ में ही होगा, in the month of May ही होगा। तो आप लोग बताइएगा जरा, जो मैंने ये स्टैटिस्टिकल बातें आपके सामने डेटा एनालिसिस रखा है जेईई एडवांस और जेईई मेंस को लेकर, आप लोग मेरी इन बातों से कितना एग्री करते हैं? और आप लोग please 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 comment section पर बताइएगा, चाहे मेरे अगेंस्ट ओपिनियन हो, I will also agree with that. अगर आप मेरे सपोर्ट में बोलना चाह रहे हैं तो, तो भैया सोने पे सुहागा, ठीक है। पर आप लोग अपना ओपिनियन शेयर जरूर करिएगा, चाहे आप न्यूट्रल है, डजेंट मैटर। और अगर आपको पूरी वीडियो में ज़रा सा भी पोर्शन आपको पसंद आया हो और आप एग्री कर रहे हो कि हाँ भाई ये बात इस बंदे ने सही बोली है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब मारना यार, उससे हमें सपोर्ट मिलता है कि आप लोगों के लिए वैलिड इन्फॉर्मेशन लाएं, वरना आप लोगों के लिए हम भी झूठी इन्फॉर्मेशन लाकर व्यूज़ बटोर सकते थे यार, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब मारना। Till then take care, may God bless you and bye bye.